हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप के एक न्यू फीचर में कि इसको हमें कैसे हटाना है, कैसे डिलीट करना है, कैसे रिमूव करना है। बिल्कुल एक क्लिक लगेगा जो कि आप इसको रिमूव कर सकते हो। ये व्हाट्सएप की तरफ से एक न्यू अपडेट देखने को मिली है, ये इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी देखने को मिली है और ये meta ai की तरफ से है, यानी कि एक फीचर एआई का है जिसमें हम कोई भी सवाल या कोई भी चीज़ हम पूछते हैं तो वो हमें आंसर करता है। अब मान लो यहाँ पर कोई भी ऐसे यूट्यूब के बारे में पूछना चाहते हो, गूगल के बारे में पूछना चाहते हो, व्हाट्सएप के बारे में पूछना चाहते हो, किसी भी प्लेटफॉर्म के बारे में पूछना चाहते हो या पर्सनल कोई आपका ऐसा सवाल है जिसके बारे में आप पूछना चाहते हो, आप चाहते हो कि सिर्फ हम ये आंसर करें, तो ये उस वजह से हमें ये फीचर देखने को मिला है। अभी तक मैंने इसको यूज़ नहीं किया है, तो यहाँ पर थोड़ी सी जब हम फर्स्ट टाइम इसको जब यहाँ पर एंटर करते हैं तो ये यहाँ पर लोडिंग लेता है, कंटिन्यू वगैरह करता है, तो इस वजह से यहाँ पर मेरे पास ये काम नहीं कर पा रहा और मेरे पास यहाँ पर जो है ये वाइट सा आ रहा है। तो मैं यहाँ पर आपको ऑन करके भी इसको दिखा देता हूँ। अभी दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारे पास ये काम करना स्टार्ट चु-, कर चुका है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं यूट्यूब चैनल, ठीक है। जैसे हम लिख देंगे तो ये टिक हो जाएगा, तो ये हमारे पास टाइपिंग करके दे देगा और यहाँ पर दोस्तों ये जो वो, अ, टाइप करना स्टार्ट कर देगा। मतलब इस तरीके का सीन है। चले बात करते हैं कि इसको हटाना कैसे है। अब यहाँ पर आ चुका है, ऊपर भी हमें देखने को मिल चुका है। यहाँ से हम कोई भी अगर कैटेगरी यहाँ पर हमें देखने को बहुत सारी देखने को मिलती है जो आप खुद भी आप इंटर कर सकते हो या कर सकते हो। अच्छा अच्छा बात करते हैं अब यहाँ पर सबसे पहले तीन डॉट पे क्लिक करते हैं, सेटिंग्स पे टैप करते हैं। यहाँ पर हमें प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पे टैप करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर शो, अ, meta ai का फीचर हमें यहाँ पर जब वो कुछ लोगों ने वीडियोस बना रखी हैं कि यहाँ पर शो हो रहा है, यहाँ से मतलब जिस तरह से ये नहीं है इस फीचर को इस तरीके से आपने यहाँ पर डिसेबल कर देना, या शो करना चाहते हो या डिसेबल करना चाहते हो तो यहाँ से इस तरीके से आपने अनेबल या डिसेबल कर देना। लेकिन यहाँ पर कोई भी ऐसा फीचर नहीं है डिसेबल करने का, ये व्हाट्सअप ने आपको नहीं दिया है और जो वीडियोस के अंदर आपको दिखाया जा रहा है ये बिल्कुल फेक है, लेकिन मैं आज आपको रियल दिखाने वाला हूँ। सो सबसे पहले आपने करना क्या है, इस व्हाट्सअप के ऊपर टैप करके रखना है। यहाँ पर आपको ऐप इन्फो पे चले जाना है और आपको बिल्कुल लास्ट पर आ जाना है, जहां पर आपको जो है वो इसका वर्जन दिखाई दे, या आपको शुरू में भी देखने को मिल सकता है या लास्ट पे भी देखने को मिल सकता है। जहां पर यहां पर देख सकते हो नीचे लिखा हुआ है, अ, वर्जन two point, अ, twenty four point nine point sixteen यहाँ पर लिखा हुआ है, ये वर्जन मेरे पास है, लेकिन अब मैं इसका जो है वो ओल्ड वर्जन इंस्टॉल करता हूँ। अभी दोस्तों मैंने क्या किया, ओल्ड वर्जन इंस्टॉल कर लिया। अब मैं टैप करता हूँ, मुझे यहाँ पर कोई भी फीचर नहीं देखने को मिल रहा है। अब चलता हूँ बैक, इस पर टैप करके रखता हूँ, यहाँ पर ऐप इन्फो पे आता हूँ। आने के बाद दोस्तों अब नीचे चलता हूँ, इसका जो मैंने वर्जन इंस्टॉल किया वो ये वाला है, देख सकते हो, जिस पे लिखा हुआ है यहाँ पर वर्जन two point, twenty four seven point three.
ये वर्जन मैंने इंस्टॉल किया है और आप भी बिल्कुल यही जब आप लिखोगे गूगल पर व्हाट्सएप और आगे आपने ये जो ओल्ड वर्जन लिख देना है और वहाँ पर आपके पास सारे के सारे वर्जन आ जाएंगे, वहाँ से आपने गूगल से इसको इंस्टॉल कर लेना है। और यहाँ पर दोस्तों आप लोग किसी से भी चैट वगैरह करोगे तो यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी और वो फीचर आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगा। देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस तरीके से दोस्तों आप लोग इसको रिमूव डिलीट कर सकते हो, जो कि आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगा। सो मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए गाइस यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक साथ।